हेलो बहनों और भाईयो रक्षा बंदन का मौका है कुछ मीठा खाने का अपने भाई या बहन को सप्राइस कीजिए रस्मलाई कपकेक्स के साथ में मेरे पास है नुटराइट दूद्शक्ति प्रोबाइटिक पटर स्प्रेड और उससे इसको बनाएंगे पास शरू करते है यह मेरे पास में नुट्रलाइट प्रोबायिक पटर स्प्रेड दूद्शक्ति प्रोबाइटिक बटर sप्रेड बना है क्रीमी दूदसे और इसमें प्रोबायिक्स विच हेल्प सपोर्ट इमिनडी इसके साथ में शुगर यह दोनों चीजें मिक्स करनी हैं एक्षी इस प्रोसेस को जब हम खाना बनाना सीख रहे थे बेकिंग सीख रहे थे तो इसको क्रीमिंग कह जाता तो अच्छी तरह से मिक्स करना है और जैसे इसे मिक्स करेंगे थोड़ा लाइट होना शुरू हो जाएगा फलफी होना इसमें मैं वनिला डालता हूँ वनिला एक्स्ट्राक्ट या वनिला एसेंस हम्म लोकिंग वरी नाइस ये कपकेक बना रहे है और इसमें रस्मलाई का भी इस्तमाल होगा नो एग बिलकुल अन्ड़ नहीं है इसमें थोड़ा और बीत करते हैं इसके साथ में दही दही मिक्स करी इसके अंदर और और अवन को प्रीहीट करना एक सोची डिग्री सेल्सियस पर अव टाइम टू अड़ मैदा बेकिंग सोडा दोनों को आप चाहे तो चन्नी में डालके भी आप इसको ले सकते हैं अब इसमें जरा रसमलाई का स्वाद देते हैं देखे रसमलाई का स्वाद आएगा इसमें यह जो इसका दूद होता है न यह इसके अंदर रसमलाई का मिल्क नाइस यह हमारा रसमलाई कपकेक अगर चाहिए तो आप इसके अंदर थोड़ा सा पिस्ता भी डालना चाहते हैं तो कटा हुआ पिस्ता भी डाला जा सकता है, बैटर तयार, और इसको बेक करने के लिए ये कपकेक, ये पेपर के हैं, सिलिकॉन के भी आप ले सकते हैं, एंड उसके बाद में फ्लैट करने के लिए, चलिए, ये फ्लैट हो गया, ओवन तयार, 180 डिग्री सेल्सियस, धियार नखना है, पच्छी से तीस सुर्ण पर तयार हो जाएंगे, ये ये जो तेमप्रेचर और टाइम है, ये क्रिटिकल होते हैं, लेकिन अवन हमारे नहीं पर जरूरी नहीं है कि एकदम परफेक्ट वाले और जो बिल्कुल तेमप्रेचर मेंटेन करके रखें, कई बार ऐसे होता है कि जो बिजली है, इलेक्रिसिटी उसकी वोल्टेज थ कि देखें, ना बहुत जादा पके, ना बहुत जादा. So, 25-30 minutes, you'll be able to see, कि अरे, जादा हो रहा है, तो ये जादा हो रहा है, तो ये जल्दी उसको निकाल सकते हैं. आपने देखा कि नहीं अभी रंग तूरा मज़दार नहीं है, थोड़ा सा और 2-4 मिनट रख सकते हैं. So इसकी अब तयार करते हैं, आइसिंग, ये निट्रिलाइट दूर्चक्ती प्रोबाइटिक बटर स्प्रेड ये जो है, इसको बीट किया, उसके साथ में, आइसिंग शुगर. और साफरन वाला दूद इसमें डाल के, इसको कर दिया मिक्स, इसकी आइसिंग तयार, ये पाइपिंग बैग, बने बनाए, और नौजल मेरे पास में है, नौजल डाली इसके अंदर, और तो रसमलाई कपकेक के लिए, परफेक्ट, रसमलाई को दूद में से निकाल लेते हैं, और ये जो रसमलाई है, इसमें एक्स्ट्रा मिल्क, हलका सा प्रेस, मतलब ड्राइ नहीं करना है इसको, अच्छे, जो कपकेक्स हैं, ये बल्हया से बेक हो रहे हैं, मैंने थोड़े से बेक करके, ठंडा करके रखे हैं, ये इसको इसमें इसे ही रहने दे सकते हैं, या आप ये चाहें तो इसको निकाल सकते हैं, तो इसको हम रहने देते हैं, और ये हमारे पास में जो आइसिंग है यह जो पिस्ता है इसके उपर रसमलाई कपकेक के साथ में मिल सकती है यह कैसे पॉसिबल हो सकता है अगर आपके पास पें नुट्रलाइट दूजशक्ती प्रोभाइटिक बटर स्प्रेड नहीं कुछ तो बहाना चाहिए होता है जैसे बहाने में कभी कुछ इंग्रीडियन्ट होते हैं कुछ रिष्टे होते हैं और रिष्टों की बात कर रहे है तो रक्षा बंदन है ना तो रक्षा बंदन दे कुछ ना कुछ ऐसा मिलन करें सिर्फ भाई बहन का मिलन ही नहीं इंग्रीडियन्स का मिलन भी करें फिर जाके मुझा आएगा और कुछ नया करने के लिए ये बहने नहीं बनाएंगे भाई बनाएंगे रक्षा बंदन पर आप अपने भाई या बहन के साथ इस स्पेशल कपकेक्स मेड विद दूछक्ति प्रोबाइटिक बटर स्प्रेड जरूर शेर करें और अपने प्यारे रिष्टों को बनाएं और भी मीठा और आपके फेस्टिव रेसिपीज शेर कीजिए मेरे और निट्रलाइट के साथ उजिंग हैश्टाग फेस्टिव डिलाइट विद निट्रलाइट तो इन समे एक्साइटिंग प्राइसे इसको अच्छे नहीं लगते हैं सबको अच्छे लगते हैं कुछ भी मिल जाए लेकिन ऐसे नहीं मिलते हैं करनी पड़ती है एंटर करना पड़ता है और एंटर करेंगे प्राइज मैं दुआ करूंगा मैं प्रे करूंगा कि सबको मिलें ऐसा होता नहीं है ना दिल तो सबको करता है कि सब फर्स्ट आ जाने आते तो नहीं है पर एक चीज़ सब लोग कर सकते हैं क्या कर सकते हैं झाल झाल